नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, पिछले काफ़ी समय से साउथ एक्ट्रेस समंथा खासा चर्चा में हैं। बीते दिनों इनका अपने हस्बैंड नागा चैतन्य से डाइवोर्स हुआ, जिसके चलते काफ़ी सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी कि उनकी लाइफ पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया जाए। उसी के चलते आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की खूबसूरत एक्ट्रेस समंथा की, जिन्हें आज की तारीख में लेडी सुपरस्टार कहना गलत नहीं होगा। समंथा आज इतना बड़ा नाम बन चुकी हैं जिनके करोड़ों फैंस हैं और इनमें पूरा बूता है कि अपनी फिल्मों को सिर्फ अपने दम पर चला सकती हैं। समंथा ने बताया था कि जब वे इंडस्ट्री में आई थीं तभी से उन्हें कुछ अच्छे लीक से हटकर वुमेन ओरिएंटेड फिल्में करनी थी, ना कि बड़े-बड़े एक्टर्स की फिल्मों में सिर्फ ग्लैमर और दो चार गानों के लिए काम करें। हालांकि उस दौरान समंथा को कोई बतौर लीड एक्ट्रेस फिल्में देने से रहा, इसलिए इन्होंने कई फिल्मों में काम किया ताकि ये लीग में बनी रहें। आज समंथा करियर के उस पड़ाव पर आ चुकी हैं जब वे अपने मन मुताबिक रोल्स कर सकती हैं और कर भी रही हैं। U turn, super deluxe, Jaanu, O baby, the family man two और उनका अपकमिंग प्रोजेक्ट शकुंतलम इसके अच्छे एग्जाम्पल हैं, जहां समंथा ने लीक से हटके फिल्में साइन करी। उन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ रहा कि रोल छोटा है कि बड़ा, अगर रोल दमदार लग रहा है तो वो उसे कर रही हैं और आने वाले अपने करियर में अपने चॉइसेस पर ही काम करना चाहती हैं। Samantha Hollywood actress Audrey Hepburn की फैन हैं और उनसे काफ़ी इंस्पायर्ड रहती हैं। दोस्तों, समंथा रूथ प्रभु एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं। बड़े-बड़े एक्टर्स से ज़्यादा फॉलोअर्स समंथा के देखने को मिलते हैं। जब समंथा ने इंस्टाग्राम पर 10 मिलियन फॉलोअर्स कंप्लीट किया तब उन्होंने डिसाइड किया था कि वे 10 एनजीओ को डोनेशन करेंगी। आगे चलकर समंथा ने अपना खुद का एनजीओ भी ओपन किया जिसका नाम प्रत्युषा फाउंडेशन रखा गया। बेसिकली इस फाउंडेशन से समंथा गरीब बच्चों और महिलाओं की मदद करती हैं। वे महिलाओं और बच्चों का मुफ्त इलाज कराती हैं, इसके अलावा बच्चों को पढ़ाती भी हैं। समंथा रूथ प्रभु ने एक ऑक्शन में अपनी फेवरेट आइटम्स को सेल किया जिसको उन्होंने अपनी किसी फिल्म में पहना था और उससे प्राप्त धनराशि को उन्होंने अपनी फाउंडेशन में लगाया ताकि लोगों की मदद कर सके। समंथा रूथ प्रभु ने उन बच्चों की विशेष को पूरा किया जो उस समय मौत से लड़ रहे थे। इन्होंने उन बच्चों को एयरप्लेन का सफ़र कराया, साथ ही साथ ताजमहल भी दिखवाया, जो कि काफ़ी अच्छी बात थी। इसके अलावा कई बच्चों को उनके फेवरेट स्टार से भी मिलवाने का काम किया। इसी तरह के काम समंथा समय-समय पर करती रहती हैं। सामंथा एक ऐसी एक्ट्रेस हैं जो साफ दिल की हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं। हर मुद्दे पर आपको इनकी बेबाक राय देखने को मिलती है। उसी के साथ समंथा काफ़ी जल्दी स्टैंड भी ले लेती हैं। ये लोगों की मदद के लिए काफ़ी जल्दी खड़ी हो जाती है। फेवरेट एक्ट्रेस की बात करें तो ये त्रिशा कृष्णन को बेहद पसंद करती हैं और आगे चलकर समंथा को त्रिशा कृष्णन का ही रोल जानू फिल्म में निभाने का मौका मिला। पॉपुलर एक्ट्रेस रेवती के बाद समंथा रूथ प्रभु ही वो एक्ट्रेस हैं जिन्हें एक ही साल तमिल और तेलुगु के बेस्ट एक्ट्रेस के फिल्मफेयर अवार्ड से नवाजा गया। साल 2013 में इनको तमिल फिल्म निथाने इन पोवासंथम और तेलुगु फिल्म ईगा यानी कि मक्खी के लिए इनको बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से नवाजा गया था। इनके डाइवोर्स पर आने से पहले बात करते हैं कुछ कंट्रोवर्सीज की। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि समंथा नागा चैतन्य से पहले एक्टर सिद्धार्थ के साथ रिलेशनशिप में थीं और इस बात की पुष्टि इन दोनों ने ही अलग अलग प्लेटफॉर्म पर करी थी। बाद में समंथा ने सिद्धार्थ को छोड़ दिया और वजह ये बताई कि सिद्धार्थ के अंदर मेल एटीट्यूड काफ़ी ज़्यादा था। वे खुश हैं कि आज वे सिद्धार्थ के साथ नहीं हैं और नागा चैतन्य जैसे केयरिंग बिलीवर के साथ रहना अपनी खुशकिस्मती बता रही थी। जब नागा चैतन्य और समंथा का डाइवोर्स हुआ तो सिद्धार्थ ने इनडायरेक्टली समंथा पर निशाना साधते हुए यही लिखा कि एक चीटर कभी भी खुशहाल नहीं रह सकता। ऐसे ही एक बार क्या हुआ कि साउथ एक्ट्रेस पूजा हेगड़े ने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी डाली जिसमें उन्होंने समंथा की फोटो डाली और उसमें कैप्शन लिखा हुआ था कि उन्हें समंथा किसी भी एंगल से प्रिटी नहीं लगती। बाद में समंथा के फैंस ने पूजा हेगड़े को ट्रोल करना शुरू कर दिया। पूजा को इस बात का इल्म ही नहीं था। बाद में उन्हें पता चला कि एक्चुअल में उनका इंस्टाग्राम अकाउंट हैक था और किसी और ने ऐसा किया था। कैरियर के बीच में समंथा दो सालों तक एक लंबी बीमारी से गुजरती रही। ये इम्यूनिटी डिसऑर्डर से ग्रसित थीं, जिसके चलते आई और काडल जैसी कई फिल्में इनके हाथ से निकल गईं। ये दिक्कत इतना बढ़ गई कि सन ऑफ सत्यमूर्ति की शूटिंग के दौरान ये बार बार बेहोश हो जाया करती थी। इन्होंने कुछ समय का ब्रेक लिया और आज ये पूरी तरह से बेहतर हैं। जब समंथा अक्कीनेनी ने अपने नाम से अक्कीनेनी शब्द हटाया तब काफ़ी खबरें आने लगी कि नागा चैतन्य और समंथा के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। फाइनली 2 अक्टूबर को इन दोनों कपल ने अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने डाइवोर्स की खबर पुष्टि कर दी। दोस्तों, इन दोनों के डाइवोर्स को लेकर कई स्पेकुलेशन निकल कर आई हैं, कई थ्योरीज भी हैं, लेकिन एक्चुअल रीजन क्या है ये हस्बैंड और वाइफ ही बेहतर जानते होंगे। इसलिए हमारी रिक्वेस्ट है कि आप अपना स्वविवेक जरूर यूज करें। दोस्तों, ए एन आई की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग समंथा ने जब Family Man 2 में काम किया तो उसमें काफ़ी सारे ऐसे सीन थे जिससे अक्कीनेनी फैमिली काफ़ी नाराज़ हो गई और उन्होंने दबाव बनाया कि तुम फिल्मों में काम नहीं करोगी और अगर करोगी भी तो हमारी शर्तों पर। समंथा जो अपने करियर के इस फेज में अलग अलग तरह के चैलेंजिंग रोल्स निभाना चाहती हैं, उन्होंने इस बात को नहीं माना और ये बात डाइवोर्स तक पहुंच गई। दूसरी रिपोर्ट ये कहती है कि नागा चैतन्य अपनी फैमिली स्टार्ट करना चाहते थे, जबकि समंथा अपने करियर पर ही फोकस करना चाहती थी। इसके चलते इन दोनों में काफ़ी डिफरेंसेस आ गए और बात डाइवोर्स तक पहुंच गई। इसके अलावा और भी कई अलग अलग तरह की रिपोर्ट्स निकलकर आई हैं। इस पर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट निकलकर तो आया है नहीं, इसलिए स्पष्ट रूप से कुछ भी कहना सही नहीं होगा। वहीं समंथा रूथ प्रभु को अक्कीनेनी फैमिली की तरफ से 200 करोड़ की एलिमनी भी ऑफर हुई थी, जिसको समंथा ने पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। उनका कहना था कि अक्कीनेनी फैमिली के साथ बिताए उनके हर पल उनकी जिंदगी के सबसे खूबसूरत मोमेंट हैं। खैर, समंथा रूथ प्रभु का जन्म 28 अप्रैल साल उन्नीस को मद्रास तमिलनाडु में हुआ। इनके पिता का नाम है प्रभु और इनकी माता का नाम है निन्नते। पिता तेलुगु से हैं, वहीं इनकी मां मलयाली हैं। इन सबके उलट समंथा खुद को ट्रू तमिलियन कहती हैं क्योंकि उनका ज़्यादातर बचपन चेन्नई में बीता। इनके दो बड़े भाई भी हैं, जिसमें बड़े भाई का नाम है जोनाथन और दूसरे भाई का नाम है डेविड। ये तीनों भाई बहन तमिल में काफ़ी फ्लुएंट हैं। समंथा शुरू शुरू में तेलुगु इतना अच्छा बोल नहीं पाती थी, ये तो इन्होंने अपने एक्सेंट पर काम किया और आज ये तेलुगु में काफ़ी फ्लुएंट हैं। दोस्तों, समंथा की शुरुआती पढ़ाई Holy Angels Anglo Indian higher secondary school से पूरी हुई। आगे चलकर समंथा ने कॉमर्स फील्ड लेकर स्टेल मैरिस कॉलेज चेन्नई से अपना ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया। कॉलेज के दौरान थोड़ा पैसे की कमी के चलते इन्होंने अलग अलग तरह के कई काम किए। इसके बाद ये मॉडलिंग भी करने लगी। तभी फिल्म मेकर रवि वर्मन की नज़र इन पर पड़ी और उन्होंने समंथा को एक्ट्रेस बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर किया। डायरेक्टर रवि वर्मन ने इनको अपनी मूवी मास्को कावेरी में बतौर लीड एक्ट्रेस कास्ट किया और यही फिल्म इनकी डेब्यू फिल्म होने वाली थी, लेकिन ये फिल्म अपने फाइनेंशियल कारणों की वजह से अटक गई और तीन सालों के बाद रिलीज हो सकी। यहाँ समंथा की दूसरी फिल्म एक तरह से इनकी डेब्यू फिल्म कहलाई। ये एक बाइलिंगुअल प्रोजेक्ट था जिस पर डायरेक्टर गौतम मेनन एक कहानी पर दो फिल्में बना रहे थे। फिल्म को तमिल में एस टी आर और त्रिशा कृष्णन के साथ, वहीं तेलुगु में समंथा और नागा चैतन्य के साथ बनाया जाना। जहां फिल्म के तमिल वर्जन में समंथा का कैमियो था, वहीं फिल्म के तेलुगु वर्जन में Samantha Ruth Prabhu lead actress के तौर पर नजर आई थी। ये फिल्म थी ये माया चेसवा। रिलीज के साथ ही ये फिल्म सुपरहिट रही और तेलुगु इंडस्ट्री की टॉप 25 ग्रेटेस्ट फिल्मों में गिनी जाने लगी। यहाँ समंथा को नोटिस किया गया और फिल्म की सफलता ने समंथा को वृंदावनम और डोकड़ू जैसी बड़ी फिल्मों में काम करने का मौका दिया। ये दोनों फिल्में सक्सेसफुल रहीं और जूनियर एन टी आर महेश बाबू के साथ काम करके समंथा की पॉपुलैरिटी एकदम से बढ़ चुकी थी। इसके बाद इन्हें एक प्रेस्टीजियस प्रोजेक्ट मिला। ये फिल्म थी एस एस राजामौली की ईगा यानी कि मक्खी। समंथा को इस फिल्म में बहुत पसंद किया गया। इनफैक्ट तेलुगु की बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड समंथा की झोली में गया। डायरेक्टर गौतम मेनन फिर से एक बाइलिंगुअल प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। इस फिल्म को तमिल में जीवा के साथ और तेलुगु में नानी के साथ बनाया जाना था। फिल्म का नाम है निथाने इन पोवासंथम। ये फिल्में कमर्शियली सक्सेसफुल रहीं और समंथा एक ही झटके में तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री की पॉपुलर एक्ट्रेस बन चुकी थी। एक ही साल में समंथा ने तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री की बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीतकर ये साबित कर दिया कि इंडस्ट्री में एक दमदार एक्ट्रेस आ चुकी है। 2013 में ये पवन कल्याण की मूवी अतरंत की दरेदी में नजर आई। ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही और इसी के साथ ये फिल्म अपने समय की तेलुगु इंडस्ट्री की हाईएस्ट ग्रॉसर तेलुगु फिल्म भी बन गई। इसी के चलते समंथा की गिनती तेलुगु इंडस्ट्री की बड़ी और महंगी एक्ट्रेस में होने लगी। 2014 में ये मनम, कैथी और रबासा जैसी बड़ी बड़ी फिल्मों में नजर आई। 2015 में ये सन ऑफ सत्यमूर्ति, दस का दम और थंगा मगन जैसी महज तीन फिल्मों में ही नजर आई। इनकी बीमारी के चलते इनके हाथ से कई प्रोजेक्ट्स निकल गए। फाइनली 2016 में समंथा ने एक जबरदस्त वापसी करी। इसी साल ये थलापति विजय के साथ थेरी, सूर्या के साथ 24, महेश बाबू के साथ ब्रह्मोत्सव, जूनियर एनटीआर के साथ जनता गैरेज और नितिन के साथ आ जैसी फिल्मों में नजर आई और ये फिल्में एक से बढ़कर एक सक्सेसफुल रहीं। जहां आ आ फिल्म के लिए इनको फिर से बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। इस समय इंडस्ट्री में काजल अग्रवाल और समंथा दो ही टॉप की एक्ट्रेस थीं और इन दोनों में नंबर वन कहलाने की होड़ लगी रहती थी। इसके बाद ये रंगस्थलम और मार्शल जैसे सक्सेसफुल फिल्मों में नजर आई। कैरियर के इस पड़ाव पर समंथा टिपिकल हीरोइन से हटकर कुछ अलग तरह के रोल्स करना चाहती थी। इन्होंने महानती और सुपर डीलक्स जैसी फिल्मों में काम किया, ये परवाह करे बगैर कि फिल्म की लीड एक्ट्रेस कौन है। यहाँ यूटर्न जैसी मिस्ट्री थ्रिलर फिल्म टोटली इनके कंधे पर थी और ये फिल्म भी एक जबरदस्त सुपरहिट निकल कर आई। अपने एक्स हस्बैंड मजीली में भी समंथा कुछ अलग तरह की एक्टिंग करते नजर आई और इस रोल में भी इनको खूब पसंद किया गया। 2019 में इनकी मूवी ओ बेबी रिलीज हुई। समंथा अपनी चॉइसेस से खुद को फिल्म दर फिल्म प्रूव कर रही थी। 16 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 36 करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर प्रॉफिटेबल रही। 2020 में इनकी मूवी जानू रिलीज हुई, जो 96 मूवी की वजह से कमर्शियली सक्सेसफुल नहीं हो सकी, क्योंकि लोग इस फिल्म की कहानी को पहले से ही जानते थे। लेकिन यहाँ भी क्रिटिक्स ने उनकी एक्टिंग की काफी तारीफ करी। ये 2021 में द Family Man 2 में राजलक्ष्मी शेखरन के रोल में नजर आई। जनरली इस तरह के रोल्स करने से हर कोई कतराता था, लेकिन समंथा ने इस रोल को भी एक्सेप्ट किया। ये अब फिल्मों में कुछ अलग तरह के रोल्स तलाश रही हैं। इनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की बात करें तो इनकी मूवी शकुंतलम रिलीज होने को तैयार है। तो दोस्तों ये रहा समंथा रूथ प्रभु पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको समंथा कैसी लगती हैं नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर एक्ट्रेस के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।